दोस्तो मेरा ना मैं अतुल और स्वागत है आपका अपने यूटिब चनल अतुल टेक बजार में गिववे चल रहा है रियल्मी बट्स क्यू का अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया तो फटा फट से कर लिजेगा डिस्किप्शन बॉक्स में जो है आपको लिंक मिल जा करेंगे टेक्नो स्पार्क फाइब मॉबाइल यह रिसेंटल यहां पर लांच होया है और एक बजट सेग्मेंट का मॉबाइल है और इस वीडियो में मैं इसी के बारे में आपको बताने वारा हूं तो दोस्तो वीडियो सुर करने से पहले अगर से अपने चैनल को सब्सक्र आपको दिख जाएंगे वैसे सारे फीचर सो स्पेसिफिकेशन मैं आपको इस वीडियो में जरू से बताऊंगा और यहां पर अगर देखोगे तो मेरे पास जो वैरियंट है टूजी भी थर्टी टूजी भी वाला है और यहां पर अगर बात करें सार वैल्यू की तो यहां पे दोस्तों सबसे उपर आपको डिवाइस रखी हुई दिख जाती है टेकनो स्पार्क फाइब इसे में पहले यहां से अलग कर देता हूं और साथ ही साथ आपको बॉक्स कंटेंट के बारे में भी बता देता हूं तो उपर यहां पे आप देख सकते हो कुछ मैनुल बुक यहां पे दिख जाएगी साथ ही साथ वारेंटी कार्ट आपको देखने को मिल जाएंगे तो यहां पे इसे बाजू में रख देते हैं और यहां पे आपको एक माइक्रो इस बी सिंपल वाली देखने को मिल जाएगी अगर अब यहां पे चार्जिंग के बारे में बात करू तो Charger की जो Rating है वो यहां पर आप देख सकते हो 5 Volt 2 Ampere Means यहां पर आपको कोई Fast Charging नहीं मिलती है कि Normal सी 10 Watt की Charging देखने को मिलती है Case के बारे में बात करें तो यहां पर मैं Case निकल के आपको दिखा जिता हूं case जो है मुझे काफ़ attractive लगा है बहुत ही अच्छा यहां पे case बनाए गया टीप्यू cover case और यहां पे जो इसकी design है और मुझे बहुत ही ज़्यादा impression लगी है यहां वे अगर आप देखोगे तो techno की branding भी यहां पे आपको देखने को मिल जाती है case cover पे यह मुझे काफ़ी ज़्यादा यहां पे attractive लगी है और अगर इस case cover को आप mobile के साथ यूज़ करोगे तो काफ़ी ज़्यादा attractive look जो है अपका mobile का देखने को मिले का खेर चलिए बात करते हैं mobile के बारे में तो यह है भाई techno spark 5 mobile और backside का अगर मैं लुक दिखाऊं तो आपको लगे का कोई premium costly mobile यहां पे आपको दिख रहा है मेरे हाथ में और पीछे जो है आपको ऐसा लग रहोगा कि भी है glass pack है लेकिन यहां पे आपको glass pack नहीं है टेक्नो की branding आपको यहां पे देखने को मिल जाती है यह एक polycarbonate design है जो कि glass की तरह आपको दिखता है और पीछे की तरह camera design आपको देखोगे तो बहुत अच्छी देखने को मिलेगी यहां पे आपको 4 cameras देखने को मिल जाते जो यहां पे 13 megapixel का है साथ ही साथ यहां पे आपको 2 megapixel का depth sensing और 2 megapixel का micro camera देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ जो एक कैमरा अलग से है, वो यहाँ पे light sensing के लिए है, राइट साइड में दूस्तों, realme की तरह ही है, आपको यहाँ पे power on off bottom, volume rocker keys देखने को मिल जाती है, यहाँ पे अगर आप left side में करोगे, यहाँ पे sim tray आपको देखने को मिलती है, और sim tray जो है, तो sim और एक micro card आप use कर सकते हो, top side में आपको plain surface देखने को मिलेगा, तो bottom side में अगर आप देखोगे, तो यहाँ पे आपको speaker देखने को मिल जाते हैं, साथ यसब चारजिंग port और 3.5 mm check मिलता है इसे मैंने यहाँ पे boot कर दिया है, मुझे device काफी जदा attractive लग रही है, बाकि specification के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, पहले यहाँ पे boot करने के बाद device आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको एक dot display मिलता है, punch hold जिसे बोलते है single punch hold display आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे जो camera है camera 8 में का pixel का आपको front में देखने को मिलता है, तो कुछ इस type का यहाँ पे design जो है spark 5 में आपको देखने को मिलता है काफी अच्छा मुझे है, पे design इसलिए लग रहा है क्योंकि यह बहुत कम price में आता है अगर pricing section की बारे में बात करूँ तो यह जो device है, इसका 2GB 32GB वाला जो variant है वो 8000 के आसपास है और यहाँ पे इसलिए बो रहा हूँ क्योंकि आपको 8000 रुपे में एक punch hold display वाला mobile देखने को मिल जाता है under 10K about section में जाके आप देख लेते हैं तो यहाँ पे आपको iOS 6.0 का support देखने को मिलता है साथ ही साथ अगर यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको Android 10 मिलता है यहाँ दोस्तों यह जो device है Android 10 के साथ आती है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको और भी support देखने को मिल जाता है HiOS 6.0 का जो की latest है और यहाँ पे Android 10 आपको पता है यह भी latest है मैंने इस mobile के front camera से means 8MP से एक selfie लिए और यहाँ पे जो selfie है मुझे ठीक ठाक average ही लग रही है उतना यहाँ पे detailing आपको नहीं मिलेगी पर जो इसका rare camera है 13MP का तो यहाँ पे अगर rare camera से photos आपको लेना अच्छा लगता है तो यह mobile के साथ आप जा सकते हैं और यहाँ पे आपको sticker के option देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाप के funnies photos आप ले सकते हैं अब चलिए बाता आदू दोस्तों की इस mobile में आपको processor कौन से मिलता है यहीं थोड़ी सी गड़बड़ी हो जाती है टेक्नो के mobile में यहाँ पे आपको मिल जाता है P22 वाला processor जो Mediatek Helio P22 वाला processor है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो इस price segment के साथ से ठीक है अगर आप इस design से compare करते हो जो है 5000 mh के आपको बैटरी देखने को मिल जाती है जो स्प्राइस के recording बहुत ज़्यादा अच्छी बैटरी हो काफी ज़्यादा अच्छा backup यहाँ पे दे सकती है तो अगर से दूस्तों आपका budget 8000 के आसपास है और आप एक अच्छा display वाला hd plus display वाला mobile लेना चाहते हो जो पंच वर डिस्प्ले के साथ आता है एक अच्छी design वाला mobile जिसमें चार camera है तो आप इस mobile के साथ definitely जा सकते हो इसकी कीमत है 2GB 32GB वाले variant की वहाँ पे 8000 रुप है और अगर आप बालागार्ट के आसपास रहते हो और आप यह mobile लेना चाहते हो तो अरेंट mobile स्वापी में mobile एविलेबल है वहाँ से इसलिए आप इसे purchase कर सकते हो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही ये वीडियो आपको पसंदाया होगा तो प्लिस से में चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा तब तक लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम